नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 20 फरवरी 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है मंगलवार का है। शोभन नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, शिशिर ऋतु है, माघ महीने की शुक्ल पक्ष की ग्यारहवीं तिथि है, नक्षत्र आद्रा है, योग प्रीति है। दिन का जो करण है वो विष्टि है और जो रात का करण है वह भव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट से लेकर दो बजकर छः मिनट तक और अभिजित मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सोलह मिनट से लेकर एक बजकर चार मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजित मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर बत्तीस मिनट से लेकर चार बजकर अट्ठावन मिनट तक और यमगंड काल सुबह आठ बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर ग्यारह बजकर चौदह मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। इसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन मिथुन राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा हर्षल के साथ लाभ योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में से हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, ट्रैवलिंग ज़्यादा हो सकती है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। जो काम नहीं हो रहे हैं वो भी आप हाथ में ले सकते हो। आपके जो काम है वो पूरे होते हुए नजर आएगा। आज आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में से हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ आपको मिलने की संभावना ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार आज के दिन कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है, थोड़ा सा घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि में चंद्रमा का भ्रमण है। आजकल आपका आज आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात अवश्य हो सकती है, उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छे लाभ होने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है।
इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। खास करके आज के दिन घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो, तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। आज के दिन आपको अनपेक्षित लाभ मिलने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ आज आपके जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार कुछ अनपेक्षित लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं, कुछ नए आइडियाज़ भी आप आपको आपके मन में आ सकते हैं। मल्टीपल सोर्सेस ऑफ इनकम से रिलेटेड कुछ अच्छी बातें भी या फिर आइडियाज़ आपके सामने आ सकते हैं। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके सप्तम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और आज जो भी काम हाथ लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके षष्ठ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य से रिलेटेड छोटी मोटी बातें आज के दिन सामने आ सकती है। दिन आपके लिए सामान्य साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी इंटरेक्शन काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित हर्षल के साथ ये चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आज का आप, आपका जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य से रिलेटेड छोटी मोटी बातें आज के दिन सामने आ सकती है। उसी प्रकार आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में से हर्षल के साथ ये चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए, भाग्यशाली भी साबित होगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है तो उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ मिलने की संभावना भी आज के दिन काफ़ी अच्छी बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वो आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी इंटरेक्शन काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। तो दोस्तों ये था दिनांक 20 फरवरी 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपके राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।